कुकर की दो सीटी में बनाए झटपट और आसान chicken biryani या chicken pulao. बनाना तो इससे आसान है ही, ना ही इसमें कोई स्पेशल इंग्रेडिएंट चाहिए और ना ही ज़्यादा मेहनत करनी है। घर की चीज़ों से सिंपल तरीके से chicken की इस राइस की रेसिपी को ज़रूर बनाएँ, ये आपको बहुत पसंद आएगा। तो सिंपल रेसिपी है तो ट्राई करना तो बनता है।
तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
झटपट और आसान chicken biryani बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 300 ग्राम बोनलेस chicken लिए हैं। आप इसमें बोन वाले chicken का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच नमक डाल दें। हल्दी, नमक और लाल मिर्च से chicken को ऐसे मैरिनेट करेंगे और आधे घंटा के लिए रख देंगे। तो जब तक ये मैरिनेट हो रहा है तब तक हम बाकी तैयारियाँ कर लेते हैं। तो चावल बनाने के लिए, मतलब जो बिरयानी में चावल लगेगा उसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप बासमती चावल लिया है। आप इसमें कोई भी राइस इस्तेमाल कर सकते हैं। राइस को पानी से अच्छे से दो से तीन बार धो लें और उसके बाद निकाल देंगे। चावल को भिगो के नहीं रखना है, बस पानी से धो के रख दे। तो पहले हमने chicken को मैरिनेट किया, यहाँ पे चावल को हमने धो के रख लिया। अब हम चलते हैं फाइनल प्रोसेस में। तो हम इसे कुकर में बनाने वाले हैं, तो उसके लिए कुकर में पहले तेल गर्म करेंगे और तेल में हम जो बिरयानी का प्याज होता है ना वो फ्राई करके निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। प्याज को ऐसे लंबाई में काटें और इसे ब्राउन होने तक फ्राई करें और निकाल लें। अब बिरयानी बना रहे हैं तो बिरयानी वाला प्याज चाहिए ना, तो यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, कम तेल में बना रही हूँ, मसाले भी कम इस्तेमाल करेंगे और ईजी तरीका है, टेस्ट आपको बिरयानी वाला ही आएगा। तो यहाँ पे प्याज को हम निकाल लेंगे। अगर आपको और डार्क कलर चाहिए तो प्याज को और भी ज़्यादा डार्क ब्राउन होने तक फ्राई कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, कुकर में जो तेल बचा हुआ है उसी में थोड़ा सा तेल वापस ऐड करेंगे और इसमें डाल देंगे थोड़े खड़े गरम मसाले। तो यहाँ पे दालचीनी डाला मैंने, एक तेज़पत्ता डाल देंगे और इसके साथ ये जावित्री डाल देंगे। दो बड़ी इलायची ऐसे तोड़ के डाल दे और एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। इन सबको अच्छे से पका लें। इसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो दो मीडियम साइज़ के प्याज कटे हुए लिया है मैंने, इसे इसमें डाल दे और तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। जैसे ही प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दें और इसे हम 10 से 12 सेकंड के लिए ऐसे मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। जब अदरक और लहसुन का कच्चापन जो है वो निकल जाएगा भुनने के कारण, तब हम इसमें डाल देंगे chicken. तो यहाँ पे chicken में हमने हल्दी, नमक और लाल मिर्च मिला के रखा था, तो ये chicken डाल दें और इसके बाद हम इसे मिला के भुनेंगे। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि इसे अच्छे से मिक्स करना है और गैस का फ्लेम लो मीडियम कर देना है। chicken को हमें थोड़ा सा भून लेना है ताकि उसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो यहाँ पे चार से पाँच मिनट के लिए मैंने इसे भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर और टमाटर डाल के हम इसे दो मिनट और पकाएंगे। तो आप चाहिए तो पैन को कवर कर दें या फिर आप इसे ऐसे भी पका सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक बड़ा टमाटर का इस्तेमाल किया है। तो टमाटर को ऐसे भून लेंगे chicken के साथ और इसके बाद हम डाल देंगे मसाले। तो मसाले डालने के पहले गैस का फ्लेम लो कर दें और इसमें हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसके साथ हम आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच Garm masala पाउडर।
इसके बाद हम इसमें डाल देंगे Biryani masala पाउडर। तो बाज़ार से ख़रीदा हुआ या फिर होममेड जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप इसमें आधी बड़ी चम्मच डाल दें। मसाला डालने के बाद हम इसे धीमी आंच पे ऐसे मिक्स करेंगे और एक मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि मसाला का जो कच्चापन है वो निकल जाए और मसाला थोड़ा सा भुन जाए। तो अगर आपका मसाला चिपक रहा है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। एक मिनट बाद मैंने पैन का ढक्कन हटाया, इसे वापस एक बार मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मसाला, प्याज वगैरह सब हमने अच्छे से भून लिया है, ये देखिए। तो अगर आपको ऐसे ही खाना है ना तो आप इसे ऐसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं, थोड़ा सा और पका के। लेकिन हम यहाँ पे बना रहे बिरयानी, तो उसके लिए हम डाल देंगे यहाँ पे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और इसके ऊपर हम डाल देंगे भुना हुआ प्याज, मतलब जो बिरयानी के लिए हमने फ्राइड Onion रखा था वो डाल देंगे। सबकी अच्छी सी लेयर बनाएंगे। आप चाहे तो पुदीने का पत्ता ऐड करें, उससे और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा ये। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर ये जो चावल हमने धो के रखा है वो अच्छे से स्प्रेड कर देंगे, ये देखिए। अब इसके ऊपर थोड़ी सी सजावट हम वापस करेंगे, तो यहाँ पे धनिया पत्ता और पुदीना पत्ता डाल दें। मैं यहाँ पे सिर्फ धनिया पत्ता का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसके बाद ये भुना हुआ प्याज डाल देंगे। स्वाद को बढ़ाने के लिए आप इसमें केसर दूध में भिगोया हुआ डाल सकते हैं और थोड़ा सा केवड़ा जल, उससे इसका टेस्ट और अच्छा आता है। मैं यहाँ पे ये सब नहीं डाल रही हूँ, बस पानी डाल रही हूँ। तो पानी आपको कितना इस्तेमाल करना है, जिस बर्तन से हमने चावल मापा ना उसी बर्तन से दो कप के करीब आपको पानी यूज़ करना है। तो यहाँ पे ये दो कप पानी डाल दें, एक कप चावल के लिए दो कप, क्योंकि हमने chicken भी डाला है तो chicken भी पानी को एब्जॉर्ब करेगा, इसलिए पानी थोड़ा ज़्यादा ऐड करें। एक चम्मच घी ऊपर से डाल दे और थोड़ा सा Biryani masala. तो यहाँ पे ये सब डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसे मिक्स नहीं करेंगे, बस कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और मीडियम फ्लेम पे दो सीटी आने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम कर दे और जैसे ही दूसरी सीटी लगेगी गैस को बंद कर दे और कुकर को ठंडा हो जाने दे। तो यहाँ पे बीच में आपको कुकर नहीं खोलना है, इस बात का ध्यान रखें। जब कुकर की सीटी खुद ही ठंडी हो जाएगी तब हम इसे ऐसे चेक कर लेंगे और उसके बाद कुकर को धीरे से ओपन करेंगे। तो ये हमारी बहुत ही ज़बरदस्त बिरयानी जो है वो बन के तैयार है, जिसे हमने pressure cooker में बनाया और चावल भी एकदम परफेक्टली बनाया, ये आप देख सकते हैं। चावल को आप चाहिए तो चेक कर ले। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा चावल ऐसे उठा के चेक करके दिखाती हूँ। तो चावल ना हमारा ज़्यादा पका हुआ है ना कम पका हुआ है, एकदम सही से, ये देखिए बहुत ही आसानी से टूट रहे हैं, है ना। तो आप चाहिए तो बिरयानी को साइड से ऐसे निकाल के सर्व करें या फिर ऐसे मिक्स करके भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको chicken भी दिखा देती हूँ। ये देखिए chicken दो सीटी में बहुत ही आसानी से पक जाता है और हमने यहाँ पे chicken के छोटे क्यूब्स किए थे, प्लस वो बोनलेस थे, तो इसे पकने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। तब हम चलते इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे pressure cooker में हमने बनाया झटपट और आसान chicken वाली बिरयानी, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से, है ना। कोई ताम झाम नहीं, ना पुदीना का पत्ता चाहिए, ना केसर चाहिए, ना केवड़ा जल चाहिए, एकदम सिंपल तरीके से घर के मसालों से और ज़्यादा मेहनत भी नहीं की है। तो है ना आसान रेसिपी। तो आप इस बिरयानी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। और यहाँ पे हम क्या करेंगे ना कि इसके साथ थोड़े से Onion के स्लाइसेस रख देंगे और यहाँ पे रायता।
तो हो गया ना कंप्लीट डिश। तो जब भी आपको बोनलेस chicken से कुछ अच्छा बनाना हो तो आप इस तरीके से ये मसाला बिरयानी या मसाला Chicken Pulao बना सकते हैं, वो भी कुकर की दो सीटी में। रेसिपी सिंपल है, बनाना बहुत आसान है, टेस्ट तो आपको पसंद आना ही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको पसंद आएगी। अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।